Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello students, a very good evening to all of you. एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। सो, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं Nobel Prize के बारे में कि Nobel Prize में कौन सी कैटेगरी में किसको ये अवार्ड दिया गया है। आज की ही क्लास में हम इसको याद भी कर लेंगे क्योंकि हम इसको याद करेंगे ट्रिक के साथ, है ना, जिससे नाम हमें तुरंत याद हो जाए, क्योंकि बहुत ही अच्छे प्यारे प्यारे से नाम होते हैं जो हमें जल्दी याद नहीं होते हैं। तो हम क्या करेंगे, ट्रिक के साथ उसको याद करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो फटाफट से पहले आप लोग क्या कर दीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए जिससे और भी लोग हमारे साथ कनेक्ट हो सके। और ये जो इंपॉर्टेंट सा टॉपिक है जो हर एग्जाम में पूछा जाता है, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन एग्जाम में डेफिनेटली आता है, है ना। तो हम क्या करेंगे, इसको हम लोग आज की क्लास में डिस्कस करेंगे, कंप्लीट लिस्ट देखेंगे कि नोबेल पुरस्कार पाने वालों की पूरी लिस्ट क्या है, कौन सी कैटेगरी में किसको कौन सा अवार्ड दिया गया है, ये सब हम पढ़ेंगे भी और आज की ही क्लास में याद करेंगे, क्योंकि हमारी जो क्लास होती है वो वन शॉट लर्निंग क्लास होती है, जो पढ़ेंगे तुरंत याद करेंगे, बाद में हमें वो क्लास देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ऑलरेडी वो हमें सब याद होगा, ठीक है। चलिए सबसे पहले थोड़ा इंट्रो देख लेते हैं, Nobel Prize के बारे में जान लेते हैं कि Nobel Prize एक्चुअली में होता क्या है। सो, अगर हम Nobel Prize की बात करें तो ये एक एनुअल इंटरनेशनल अवार्ड है। क्या है ये? एक एनुअल इंटरनेशनल अवार्ड है, मतलब ये हर साल दिया जाता है। सो इट इज वेट, ये क्या है, ये हमारा एक एनुअल इंटरनेशनल अवार्ड है and <clears throat> bestowed in several categories, और ये अलग-अलग कैटेगरीज में दिया जाता है by Swedish and Norwegian institution. जो हमारे स्वीडिश और नॉर्वेजियन इंस्टीट्यूशन है इनके द्वारा दिया जाता है in recognition of academic, cultural और साइंटिफिक एडवांसेस, मतलब अलग-अलग जो हमारी कैटेगरीज हैं उसमें ये अवार्ड दिया जाता है स्वीडिश और नॉर्वेजियन इंस्टीट्यूशन के द्वारा, और ये एक एनुअल इंटरेक्शन अवार्ड है। यहाँ तक क्लियर हो गया, वेरी गुड। चलिए अब यहाँ पर देखते हैं, ये जो अवार्ड है, Nobel Prize है, ये जो Swedish chemist, engineer and industrialist थे, नाम क्या था, जो स्वीडिश केमिस्ट थे, इंजीनियर भी थे और इंडस्ट्रियलिस्ट भी थे, इनका नाम है अल्फ्रेड नोबेल। इन्होंने अपने विल में क्या किया था, Nobel Prize की स्थापना की थी, उसको स्टैब्लिश किया था। कब किया था, 1895 में, ठीक है। 1895 में अल्फ्रेड नोबेल जी के द्वारा Nobel Prize का स्टैब्लिशमेंट किया गया था उनके विल में, ठीक है, उनकी जो विल थी, उनकी जो वसीयत थी। The prizes in chemistry, literature, peace, physics, physiology और medicine were first awarded in 1901। और ये जो Nobel Prize आपका इस अलग-अलग कैटेगरी में दिया जाता है, अलग-अलग फील्ड में दिया जाता है, ये पहली बार कब दिया गया था, ये पहली बार 1901 में दिया गया था। याद रखिएगा 1895 में अल्फ्रेड नोबेल जी के द्वारा इनकी वसीयत में इसका एस्टैब्लिशमेंट किया गया था और 1901 में पहली बार Nobel Prize दिया गया था इन अलग-अलग कैटेगरीज में, लाइक आपका लिटरेचर हो गया, केमिस्ट्री हो गया, फिजिक्स हो गया, फिजियोलॉजी और मेडिसिन हो गया, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर देखते हैं कौन कौन से वो कैटेगरीज हैं जिसमें Nobel Prize दिया जाता है। So it is chemistry, literature, peace, physics, physiology और मेडिसिन एंड इकोनॉमिक साइंसेज, ये वो कैटेगरीज हैं जिसमें आपकी Nobel Prize दी जाती हैं। ओके, चलिए अब यहाँ पर आते हैं, प्रेजेंटेड बाई, ये जो Nobel Prize है कौन सी कैटेगरी को किसके द्वारा प्रेजेंट किया जाता है? तो अगर हम फिजियोलॉजी और मेडिसिन की बात करें, है ना, अगर हम बात करें फिजियोलॉजी और मेडिसिन की, तो ये किसके द्वारा प्रेजेंट किया जाता, प्रेजेंट किया जाता है? ये प्रेजेंट किया जाता है Nobel Assembly at the Karolinska Institute. Karolinska Institute पे जो नोबेल असेंबली है उसके द्वारा क्या किया जाता है, ये प्रेजेंट किया जाता है। अगर हम पीस की बात करें तो it is presented by Norwegian Nobel Committee. So Norwegian Nobel Committee के द्वारा peace. Chemistry, economic sciences and physics, it is presented by the Royal Swedish Academy of Sciences and literature is presented by the Swedish Academy. तो कौन सा, आ, कौन सी कैटेगरी में कौन सा अवार्ड किसके द्वारा प्रेजेंट किया जाता है, इसकी भी कंप्लीट लिस्ट क्या है आपके सामने है, इसको अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा। और स्टार्ट करते हैं हम पहली कैटेगरी से, और जो पहली कैटेगरी है वो है फिजियोलॉजी और मेडिसिन। मतलब जो फिजियोलॉजी और मेडिसिन की कैटेगरी है इसमें Nobel Prize इस बार 2022 में किसको दिया गया है, है ना। तो बहुत ध्यान से सुनिएगा और याद करने की कोशिश करिएगा, ठीक है, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है। और हम ट्राई करेंगे कि थोड़ा ट्रिक के साथ इसको याद करें। तो हम किस कैटेगरी की बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं मेडिसिन की, है ना, फिजियोलॉजी और मेडिसिन की। अब यह अवार्ड दिया किसको गया है? स्वांटे पाबो को, ठीक है। किसको दिया गया है? स्वांटे पाबो को। चलिए याद करने के लिए ट्राई करते हैं। जब हमारी तबीयत खराब होती है, है ना, जब हम बीमार होते हैं, हमें हेडेक होता है, बहुत तेज़ से फीवर होता है, तो हम क्या होते हैं, बहुत इरिटेट होते हैं, है ना, बहुत इरिटेट होते हैं। तो हमारी मम्मी क्या करती हैं, हमें मेडिसिन देती हैं, है ना। जब हमें फीवर होता है, हम बहुत इरिटेट हो रहे होते हैं, बहुत हेडेक हो रहा होता है, तो हमारी मम्मी क्या करती हैं, हमें मेडिसिन देती हैं, कहती हैं लो बेटा मेडिसिन खाओ और शांति पाओ, है ना, मेडिसिन खाओ और शांति पाओ, स्वांते पाबो, शांति पाओ मतलब स्वांते पाबो। और मेडिसिन देती हैं, दैट मीन्स कैटेगरी, हम मेडिसिन की बात कर रहे हैं, तो मेडिसिन की कैटेगरी में किसको दिया गया है अवार्ड? स्वांते पाबो। याद हो गया ना, मेडिसिन खाओ, स्वांते पाबो, शांति पाओ मतलब, तो ये नाम हो गया स्वांटे पाबो। सो मेडिसिन के फील्ड में Nobel Prize किसको दिया गया है? स्वांटे पाबो को दिया गया है। And I really hope so कि आपको ये याद हो गया होगा। चलिए थोड़ा आगे देखते हैं। Nobel Prize इन फिजियोलॉजी और मेडिसिन 2022 किसको दिया गया है? स्वीडन के स्वांटे पाबो को दिया गया है। आई थिंक अब याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मेडिसिन के नाम पे आपको याद आ जाएगा शांति पाओ, है ना, शांति पाओ मतलब स्वांटे पाबो। सो स्वांटे पाबो स्वीडन के हैं ये, ठीक है। सो स्वीडन के स्वांटे पाबो ने 2022 Nobel Prize को जीता है in medicine for their discovery. इन्होंने कुछ डिस्कवर किया था, क्या डिस्कवर किया था? ह्यूमन इवोल्यूशन से रिलेटेड डिस्कवरी के लिए इनको मेडिसिन के फील्ड में ये अवार्ड दिया गया है। तो ये भी याद रखिएगा कि इनको ये Nobel Prize क्यों दिया गया है। So for concerning the genomes of extinct hominins and human evolution, human evolution के लिए इनकी जो भी डिस्कवरी रही है उसके लिए इनको ये अवार्ड दिया गया। याद हो गया, medicine, Svante Paabo and human evolution. I really hope so कितना याद हो गया होगा, है ना। ओके चलिए वेरी गुड। अब थोड़ा और डिटेल देख लेते हैं। अगर हम Nobel Prize इन मेडिसिन की बात करें तो पहली बार मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि Nobel Prize कब दिया गया था, स्टार्टिंग में मैंने आपको बता दिया था 1901 में, है ना। कब दिया गया था? 1901 में। रिवॉर्ड क्या है इसमें? इनाम 10 मिलियन, है ना। एंड प्रेजेंटेड बाय, किसके द्वारा प्रेजेंट किया जाता है ये, ये भी कंप्लीट लिस्ट मैंने आपको दिया था। Nobel Assembly at Karolinska Institute, Nobel Assembly at Karolinska Institute, और ये आई थिंक याद हो गया होगा, ठीक है। नहीं याद हुआ है तो याद कर लीजिए। अब कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स, है ना। 1901 में पहली बार Nobel Prize दिया गया था मेडिसिन के फील्ड में, किसको दिया गया था ये भी तो मालूम होना चाहिए ना, क्योंकि एग्जाम में तो अब कुछ भी पूछता है, तो वो पूछ सकता है कि 2022 में इनको दिया गया है, 1901 में किसको दिया गया था, पहली बार किसको दिया गया था, है ना। सो एमिल वॉन बेहरिंग, क्या नाम है इनका? इनका नाम है एमिल वॉन, वॉन बेहरिंग। इनको <coughs> सॉरी सो एमिल वॉन बेहरिंग, इनको पहली बार Nobel Prize दिया गया था फिजियोलॉजी और मेडिसिन के फील्ड में 1901 में for his work on serum therapy. Serum therapy पर इनका जो वर्क था उसके लिए 1901 में, 1901 में इनको फिजियोलॉजी के फील्ड में Nobel Prize दिया गया था पहली बार। नाम क्या है इनका? इनका नाम है एमिल वॉन बेहरिंग। क्लियर हो गया? ओके। हरगोविंद खुराना, जाना पहचाना सा नाम लग रहा है, थोड़ा इजी सा भी नाम लग रहा है, तो that means ये इंडियन है, है ना, क्योंकि भारत का नाम लग रहा है ना। हरगोविंद खुराना ये पहले इंडियन है जिनको Nobel Prize मिला था मेडिसिन के फील्ड में, ठीक है। हरगोविंद खुराना ये पहले इंडियन है जिनको Nobel Prize मिला था, मिला था मेडिसिन के फील्ड में। कब मिला था? 1968 में, ठीक है। ईयर जरूर याद रखिएगा, 1968 में हरगोविंद खुराना जी को आ, क्या मिला था? Nobel Prize मिला था मेडिसिन के फील्ड में, और ये पहले इंडियन थे। तो आपसे एग्जाम में ये भी तो पूछा जा सकता है ना कि पहले इंडियन कौन है जिनको Nobel Prize मिला था मेडिसिन के फील्ड में, कौन से ईयर में मिला था, उनका नाम क्या है, कुछ भी पूछ सकता है भाई। एग्जामिनर है, उसका मूड कर गया पूछने का तो उसने कुछ भी पूछ लिया, तो हमें तो सब कुछ पढ़ना पड़ेगा, है ना। चलिए अब आता है फिजिक्स के फील्ड में, है ना, कि फिजिक्स के फील्ड में किसको अवार्ड दिया गया। तीन नाम है यहाँ पर, बहुत ध्यान से पढ़िएगा। एक है एलेन एस्पेक्ट, ठीक है, दूसरा है John F Clauser and third one is Anton Zeilinger. अब इसको याद कैसे करें, देखिए फिजिक्स है ना, फील्ड कौन सी है, फिजिक्स है। अलेन एस्पेक्ट, तो एलेन से हम कर लेते हैं एलियन, है ना, एलियन कर लेते हैं। एस्पेक्ट, एस्पेक्ट से एक वर्ड होता है ना इंग्लिश का, एक्सपेक्ट, उम्मीद, है ना। तो ये जो एलियन है इसने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था, है ना, एलियन ने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था कि जो जॉन है, है ना, जॉन और एंटोन, ठीक है, जॉन और एंटोन ये क्या है, क्लोज फ्रेंड बन जाएंगे। क्लोजर से हम क्लोज कर सकते हैं, एफ से क्या कर सकते हैं, फ्रेंड, है ना। तो जो एलियन है इसने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था कि जॉन और एंटोन, देखिए जॉन एंटोन को रिलेट कर रहा है ना, जॉन एंटोन, उसमें भी ओ एन आ रहा है लास्ट में, उसमें भी ओ एन आ रहा है लास्ट में। तो एलियन ने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि जॉन और एंटोन ये क्या करेंगे, क्लोजर से हम याद कर सकते हैं क्लोज फ्रेंड बन जाएंगे, ठीक है।
सो एलियन ने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि जॉन और एंटोन क्या बन जाएंगे, क्लोज फ्रेंड बन जाएंगे। याद हो गया? तो फिजिक्स के फील्ड में Nobel Prize किसको दिया गया है? एलन एस्पेक्ट। एलियन ने एक्सपेक्ट नहीं किया था। John F Clauser, John F Clauser हो गया ना, जॉन एफ क्लॉजर मतलब जॉन और Anton, Anton Zeilinger, John F Clauser, ये क्या बनेंगे? बेस्ट फ्रेंड बन जाएंगे, ठीक है। याद हो गया? Alain Aspect, John F Clauser, Anton Zeilinger, ये वो तीन लोग हैं जिनको फिजिक्स के फील्ड में क्या किया गया है, Nobel Prize दिया गया है। And I really hope so कि ये भी याद हो गया होगा। दो तीन बार आप पढ़ेंगे तो आपको याद हो जाएगा, अगर नहीं याद हुआ है तो। चलिए, तीन लोगों को दिया गया है। एलेन एस्पेक्ट फ्रांस से बिलोंग करते हैं, जॉन एफ क्लॉजर यूएसए से बिलोंग करते हैं एंड एंटोन जेलिंगर ये ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करते हैं। सो एलियन ने एस्पेक्ट, एस्पेक्ट नहीं एक्सपेक्ट, एलियन ने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि जॉन और एंटोन ये क्लोज फ्रेंड बन जाएंगे। याद हो गया? Very well done. चलिए ऐसे याद करते हुए चलेंगे तो याद हो जाएगा। सेशन एंड होने तक आपको सब कुछ याद हो जाएगा। तो फटाफट से सेशन को क्या कर दीजिए, लाइक और शेयर कर दीजिए। चलिए बाकी भाई सेम है, पहली बार 1901 में दिया गया था, रिवार्ड मनी आपका 10 मिलियन है और प्रेजेंट किया गया था Royal Swedish Academy of Sciences. Category मैंने ऑलरेडी बता दी है कि कौन सी कैटेगरी में किसके द्वारा प्रेजेंट किया जाता है। सो इसको किसके द्वारा प्रेजेंट किया गया? Royal Swedish Academy of Sciences. Clear हो गया? ओके, चलिए अब यहाँ पर देखते हैं विलहेल्म रॉन्टगेन, है ना, पहली बार किसको दिया गया था फिजिक्स के फील्ड में Nobel Prize? 1901 में दिया गया था, ये तो पता है, बट किसको दिया गया था? सो विलहेल्म रॉन्टगन को पहली बार Nobel Prize दिया गया था फिजिक्स के फील्ड में। क्यों दिया गया था? For the discovery of X-ray. X-rays को डिस्कवर करने के लिए विलहेल्म रॉन्टगन को पहली बार Nobel Prize दिया गया था 1901 में। क्लियर हो गया? सो इंडिया से पहले वो पर्सन कौन थे जिनको फिजिक्स में Nobel Prize दिया गया था? तो उनका नाम है सीवी रमन। ये नाम भी सुना सुना है ना, पढ़ा भी है, स्कूल टाइम में पढ़ा भी था। तो सीवी रमन, सीवी रमन ये इंडिया के पहले फिजिसिस्ट हैं जिनको Nobel Prize मिला था फिजिक्स में इन 1930। कब मिला था? 1930 में मिला था for the discovery of the effect named after him. आपने सीवी रमन इफेक्ट पढ़ा है ना, और स्कैटरिंग ऑफ लाइट के बारे में भी इन्होंने बताया था। सो स्कैटरिंग ऑफ लाइट के लिए और इन्होंने अपने नाम पर जो एक इफेक्ट बनाया है उसके लिए इनको फिजिक्स के फील्ड में Nobel Prize दिया गया था। और उसी के साथ ये पहले इंडियन बने थे जिनको फिजिक्स के फील्ड में Nobel Prize दिया गया था 1930 में। नाम क्या है इनका? नाम है इनका सीवी रमन। क्लियर हो गया? ओके, चलिए अब यहाँ पर आते हैं। Subrahmanyan Chandrasekhar was awarded Nobel Prize in physics in 1983। इसके अलावा सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को Nobel Prize दिया गया था फिजिक्स में 1983 में, ठीक है। जॉन बार्डीन, अमेरिका के जो जॉन बार्डीन है ये ओनली लॉरेट हैं जिनको फिजिक्स के फील्ड में दो बार Nobel Prize दिया गया है, एक 1956 में और एक 1972 में, ठीक है। सो जॉन बार्डीन, इनको फिजिक्स के फील्ड में दो बार क्या किया गया है, Nobel Prize दिया गया है, एक तो 1972 में और दूसरा इनको 1956 में मिला था, ठीक है। तो ये भी याद कर लीजिएगा कि फिजिक्स के फील्ड में दो बार किसको Nobel Prize दिया गया है। ठीक, अब यहाँ पर आते हैं केमिस्ट्री के फील्ड में, है ना, कि केमिस्ट्री के फील्ड में किसको Nobel Prize दिया गया है। तो तीन नाम यहाँ भी है, आपको तीनों नाम याद कर लीजिए। कैरोलिन आर बर्टोजी, पहला नाम क्या है? कैरोलिन आर बर्टोजी। दूसरा नाम है मॉर्टेन मेल्डॉल, क्या है? मॉर्टेन मेल्डाल। और तीसरा नाम है के बेरी शार्पलेस, तीसरा नाम है के बेरी शार्पलेस। तो केमिस्ट्री के फील्ड में कितने लोगों को Nobel Prize दिया गया है? तीन लोगों को। पहला नाम है कैरोलिन आर बर्टोजी, दूसरा नाम है मॉर्टेन मेल्डाल और तीसरा नाम है के बेरी शार्पलेस। ठीक है, याद कैसे करेंगे? किसकी बात कर रहे हैं हम लोग? केमिस्ट्री की बात कर रहे हैं। केमिस्ट्री में तो आपका क्लोरीन होता है, क्या होता है? क्लोरीन। हम लोग जब प्रैक्टिकल वगैरह करते हैं तो क्लोरीन का यूज करते हैं, है ना। HCl में आपका तो आता है ना hydrogen plus chlorine is equal to HCl, hydrochloride, है ना। सो क्लोरीन किसमें है? केमिस्ट्री में है। कौन सी कैटेगरी की बात कर रहे हैं? केमिस्ट्री। तो जब आप केमिस्ट्री का प्रैक्टिकल कर रहे होते हैं, है ना, तो जो क्लोरीन है, कैरोलिन से हम बोल सकते हैं क्लोरीन। क्लोरीन को आप बहुत ही शार्पली यूज करिएगा, ठीक है। क्लोरीन को आप क्या करिएगा? बहुत ही शार्पली यूज करिएगा। शार्पलेस से हम क्या बोल सकते हैं? शार्पली। तो जो क्लोरीन है उसको आप बहुत ही शार्पली यूज करिएगा और अपने प्रैक्टिकल को, है ना, जो आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, जिससे वो बहुत ही स्मूथली हो जाए। और अगर आपका जो प्रैक्टिकल है, मतलब जो एक्सपेरिमेंट है, अगर वो सक्सेस हो गया तो फिर आपको क्या मिलेगा? आपको मेडल मिलेगा, ठीक है। क्लोरीन का जो एक्सपेरिमेंट है, अगर आप उसको शार्पली करेंगे, बहुत ही एकदम फोकस होके बहुत ही शार्पली आप उसको करेंगे तो आपको क्या मिलेगा? अगर आपका एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल हो गया तो आपको मेडल मिलेगा, है ना। सो कैरोलिन आर बर्टोजी क्लोरीन से हो गया। शार्पली अगर आप अपने एक्सपेरिमेंट को करेंगे, है ना, तो के बेरी शार्पलेस हो गया तो आपको मेडल मिलेगा। मेडल से क्या हो गया? मॉर्टेन मेल्डाल। आई थिंक याद हो गया होगा, है ना। केमिस्ट्री में जिन तीन लोगों को ये अवार्ड दिया गया है उनका नाम है Caroline R Bertozzi, Morten Meldal and K Barry Sharpless. Clear हो गया? चलिए अब यहाँ पर आते हैं, किन किन लोगों को दिया गया है। यूएसए के कैरोलिन आर बर्टोजी को दिया गया है, डेनमार्क के मॉर्टेन मेल्डाल को दिया गया है और यूएसए के के बैरी शार्पलेस को दिया गया है। क्लियर? ओके, चलिए अब यहाँ पर आते हैं। सेकेंड, एक सेकेंड, क्या था? ओके, फर्स्ट अवार्डेड इन, है ना, Nobel prize in chemistry. Nobel prize in chemistry की अगर हम बात करें तो ये पहली बार 1901 में दिया गया था, मालूम है। 10 मिलियन का रिवार्ड ये भी मालूम है। किसके द्वारा प्रेजेंट किया गया? Royal Swedish Academy of Sciences, है ना, Royal Swedish Academy of Sciences के द्वारा ये अवार्ड दिया गया। किस, किसमें? Nobel Prize इन केमिस्ट्री पहली बार ये दिया गया था, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं इससे रिलेटेड कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट कि पहली बार किसको दिया गया था। जो केमिस्ट्री के फील्ड में Nobel Prize दिया गया था ये पहली बार किसको दिया गया था? 1901 में दिया गया था, ये तो हमें मालूम है, है ना। कब दिया गया था? 1901 में दिया गया था। किसको दिया गया था? जैकोबस हेनरिकस वैंट हॉफ, है ना। जैकोबस हेनरिकस वैंट हॉफ को, हॉफ को पहली बार केमिस्ट्री के फील्ड में Nobel Prize दिया गया था for his discovery of the laws of chemical dynamics and osmotic pressure in solution. So जो लॉ ऑफ केमिकल डायनेमिक्स है और ऑस्मोटिक प्रेशर है सॉल्यूशन में, उसके लिए इनको क्या किया गया था, Nobel Prize दिया गया था केमिस्ट्री में 1901 में पहली बार। और इनका नाम क्या है, इनका नाम है जैकोबस हेनरिकस वॉन्ट हॉफ। क्लियर हो गया? ओके, चलिए अब यहाँ पर आते हैं। इंडिया से वो पहले पर्सन कौन है, है ना, जिनको केमिस्ट्री के फील्ड में Nobel Prize मिला था। और इंडिया से जिनको पहली बार केमिस्ट्री के फील्ड में Nobel Prize मिला था उनका नाम है वेंकट रमन रामकृष्णन, है ना। वेंकट रमन रामकृष्णन को नोबेल केमिस्ट्री के फील्ड में पहली बार Nobel Prize मिला था, जो इंडियन पर्सन है। और कौन से ईयर में मिला था, 2009 में मिला था। कब मिला था, 2009 में। सो 2009 में पहली बार केमिस्ट्री के फील्ड में जिन इंडियन को Nobel Prize मिला था उनका नाम है वेंकट रमन रामकृष्णन। और इनको क्यों मिला था, for the studies of the structure and function of the ribosome. Ribosome का जो स्ट्रक्चर और फंक्शन है उसके बारे में इनके जो भी रिसर्च वगैरह थे उस पर इन्होंने जो भी आ, क्या बोलते हैं अध्ययन किया था उसके लिए 2009 में इनको Nobel Prize दिया गया था। Frederick Sanger, Frederick Sanger is the only Nobel laureate who has been awarded the Nobel Prize in Chemistry twice in 1958 and 1980. So यहाँ पर जो फ्रेडरिक सैंगर है ये इनको केमिस्ट्री के फील्ड में दो बार Nobel Prize दिया गया है, एक 1958 में और दूसरा 1980 में दिया गया है। क्लियर हो गया? चलिए अब हम आते हैं लिटरेचर के फील्ड में, है ना, कि लिटरेचर के फील्ड में Nobel Prize किसको दिया गया है। तो इनका नाम है एनी एर्नॉक्स। क्या नाम है? एनी एर्नॉक्स। क्लियर हो गया? किस फील्ड में दिया गया है? लिटरेचर के फील्ड में दिया गया है। तो लिटरेचर से हम एक वर्ड ले सकते हैं लिटरेट, है ना। क्या वर्ड ले सकते हैं? लिटरेट। लिटरेचर से लिटरेट वर्ड आ गया। इनका नाम है एनी। क्या नाम है? इनका नाम है एनी एर्नॉक्स। तो एनी को हम मैनी बोल सकते हैं, है ना, एनी को हम मैनी भी तो बोल सकते हैं। सो, इसका ट्रिक क्या बनेगा? ट्रिक हम इसका कुछ समथिंग बना सकते हैं, लाइट लाइट नहीं, लाइक, है ना, लिटरेट। अगर आप लिटरेट हैं, मतलब अगर कोई भी लिटरेट है तो वो क्या कर सकता है, बहुत सारी जॉब्स कर सकता है ना, उसको बहुत सारे उसके पास ऑप्शंस होंगे, he can do many jobs. अगर आप लिटरेट हैं then you have options of many jobs. तो एनी से क्या हो जाएगा, मैनी हो जाएगा, और लिटरेचर से क्या हो जाएगा, लिटरेट। मतलब अगर आप लिटरेट हैं तो आपके पास मैनी ऑप्शंस हैं, है ना, बहुत सारे ऑप्शंस हैं कि आप किसी भी फील्ड में जा सकते हैं जॉब के लिए। सो लिटरेचर से लिटरेट हो गया, एनी से हो गया मैनी, है ना। सो आप क्या कर सकते हैं, कोई भी किसी भी फील्ड में जाके जॉब कर सकते हैं, आपके पास सो मच ऑफ ऑप्शंस हैं, है ना, मैनी ऑप्शंस हैं आपके पास, ठीक है। सो एनी से हो जाएगा मैनी, लिटरेचर से हो जाएगा लिटरेट। तो लिटरेचर के फील्ड में जिनको Nobel Prize दिया गया है उनका नाम है एनी एर्नॉक्स। याद रखिएगा, एनी से मैनी और लिटरेचर से लिटरेट हो गया। सो अगर आप शिक्षित हैं, आप साक्षर हैं, आप लिटरेट हैं तो you can do many jobs, है ना। चलिए हाँ, यहाँ पर देखते हैं किसको दिया गया है। फ्रांस की एनी एर्नॉक्स को दिया गया है लिटरेचर के फील्ड में Nobel prize for the courage and clinical acuity with which she uncovers the roots, estrangements and collective restraints of personal memory. So साहस और नैदानिक तीक्ष्णता के लिए जिसके साथ वह व्यक्तिगत स्मृति की जड़ों, व्यवस्थाओं और सामूहिक प्रतिबंधों को उजागर करती हैं, इसके लिए इनको लिटरेचर के फील्ड में Nobel Prize दिया गया था। नाम है इनका एनी एर्नॉक्स, सो लिटरेट मैनी, ठीक है, मैनी और लिटरेट से आप याद कर सकते हैं। एंड, uh, अब बात करते हैं पहली बार किसको दिया गया था। तो पहली बार तो ये तो हमें पता है 1901 में दिया गया था, 10 मिलियन यहाँ पर, uh, रिवॉर्ड मनी था। स्वीडिश एकेडमी के द्वारा प्रेजेंट किया जाता है। किसके द्वारा प्रेजेंट किया जाता है? स्वीडिश एकेडमी के द्वारा। चलिए पहली बार किसको दिया गया था? First Nobel Prize in literature was awarded in 1901 to Sully Prudhomme of France. So साहित्य का पहला नोबेल पुरस्कार 1901 में फ्रांस के सुली प्रुधोमे को प्रदान किया गया था। किसको दिया गया था? सुली प्रुधोमे। और ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? फ्रांस से बिलोंग करते हैं, ठीक है। सो फ्रांस के सुली प्रुधोमे को पहली बार 1901 में लिटरेचर के फील्ड में Nobel Prize दिया गया था। इंडिया से किसको दिया गया था, है ना? इंडिया से दिया गया था रविन्द्रनाथ टैगोर जी को, ठीक है। So the Indian Rabindranath Tagore won the Nobel Prize for the literature in 1913। और इनको क्यों दिया गया था? गीतांजलि के लिए। गीतांजलि आप लोगों को पता होगा, है ना, वेल फैमिलियर होंगे आप लोग गीतांजलि से। सो, गीतांजलि के लिए रविन्द्रनाथ टैगोर जी को 1913 में Nobel Prize दिया गया था लिटरेचर के लिए, साहित्य के लिए। क्लियर हो गया? ओके, चलिए next one is peace prize, है ना, नोबेल पीस प्राइज। तो यहाँ पर तीन लोगों को मिला हुआ है, एक तो पर्सन है, दो आपके ऑर्गेनाइजेशन है। पर्सन का नाम क्या है? एलिस, हाँ, B L, Bialiatski. Next one is Memorial and next one is Centre for Civil Liberties. अब इसको हम कैसे याद करेंगे, देखिए पहले तो हम यहाँ पर देखें तो पीस के लिए Nobel Prize तीन लोगों को दिया गया है। पहला बेलारूस के एलिस बियालियात्स्की को दिया गया है, दूसरा रशियन ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन है, नाम क्या है? मेमोरियल, और तीसरा यूक्रेनियन ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन है, नाम क्या है? Centre for civil liberties. अब देखिए याद कैसे कर सकते हैं, तो कुछ तो ट्रिक इसका बनाना पड़ेगा, है ना। ये जो एलिस है, मान लेते हैं एलिस किसी पर्सन का नाम है, एलिस, इनको क्या करना था, सिविल जो लिबर्टीज हैं इसको, मतलब जो एलिस है, है ना, इनको क्या चाहिए था, इनको पीस चाहिए था, ठीक है, पीस के फील्ड के लिए पढ़ रहे हैं ना हम, तो जो एलिस हैं इनको क्या करना था, इनको पीस चाहिए था। तो पीस के लिए ये क्या की, जो सिविल लिबर्टी सेंटर है वहां पर ये जाते थे अपने मेमोरी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, और वहां पर सेंटर फॉर सिविल लिबर्टी में, है ना, जो सिविल लिबर्टी का सेंटर था वहां पर जाकर ये मेडिटेशन करती थी, अपनी मेमोरी को स्ट्रॉन्ग करती थी। सो एलिस को पीस चाहिए था, तो एलिस पीस के लिए कहाँ पर जाती थी, सिविल जो, आ, सिविल लिबर्टी का सेंटर था वहां पर जाती थी और अपनी मेमोरी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए ये वहां पर मेडिटेशन वगैरह करती थी, और फिर वहां पर उनको मेडिटेशन करने से उनको शांति मिलती थी। So Alice Memorial Civil Liberty Centre है ना, और पीस के लिए ये मेडिटेशन करती थी, अपनी मेमोरी को स्ट्रांग बनाने के लिए मेडिटेशन करती थी। तो एलिस बियालियाट्स्की, है ना, ये जो बेलारूस के हैं, इनको ये अवार्ड दिया गया है। रशियन ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन है मेमोरियल, इसको दिया गया है। और यूक्रेनियन ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन है सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज। तो दो ऑर्गेनाइजेशन को और एक पर्सन को Nobel Prize दिया गया है पीस के लिए फॉर 2022। क्लियर हो गया? आई थिंक ट्रिक समझ में आ गया होगा। चलिए, पहली बार 1901 में रिवार्ड वही है 10 मिलियन, किसके द्वारा प्रेजेंट किया जाता है? Norwegian Nobel committee. So Norwegian Nobel committee के द्वारा प्रेजेंट किया गया, ठीक है। और था एक point, most awards international committee to the Red Cross, सबसे ज्यादा अवार्ड किसको मिला है पीस में Nobel Prize को? International committee of the Red Cross को मिला है। कितनी बार मिला है? 3 बार मिला है, ठीक है। सो यहाँ पर international committee of the Red Cross को 3 बार पीस के फील्ड में Nobel Prize मिला है। क्लियर हो गया। अब यहाँ पर देखते हैं 2014 में, 2014 में मलाला यूसुफजई, इनको भी आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं। मलाला यूसुफजई जो कि पाकिस्तान की हैं, ये youngest Nobel peace prize winner बनी थी और इनकी एज थी उस टाइम कितनी? 17 साल। सो 17 साल में मतलब सबसे कम एज की जो youngest Nobel peace prize winner है, इनका नाम क्या है? मलाला यूसुफजई, और ये पाकिस्तान से बिलोंग करती हैं और इनको ये अवार्ड कब मिला था? 2014 में मिला था। क्लियर हो गया? Okay. Mother Teresa was the first women with close Indian ties to get the Nobel Peace Prize in 1979. Mother Teresa को 1979 में Nobel Peace Prize से सम्मानित किया गया था। ओके, चलिए, सो इंडिया से दो लोगों को Nobel Peace Prize मिला है। पहला मदर टेरेसा जी को 1979 में और कैलाश सत्यार्थी को 2014 में। सो मदर टेरेसा 1979, कैलाश सत्यार्थी 2014। यहाँ तक क्लियर हो गया? ओके, चलिए अब आते हैं इकोनॉमिक साइंस के फील्ड में, है ना। The economic science in memory of Alfred Nobel 2022। तो इकोनॉमिक साइंस के फील्ड में किसको Nobel Prize दिया गया है? तीन नाम यहाँ पर है। एक है आपका बेनेस बर्नेक, दूसरा है Douglas W Diamond and last one is Philip H Dybvig, है ना। तीन नाम है, क्या है? बेनेस बर्नाके, चलिए यहाँ पर दिखाते हैं आपको। आर्थिक विज्ञान इकोनॉमिक साइंस में Nobel Prize किसको दिया गया है? यूएसए के बेनेस बर्नाके को दिया गया है, ठीक है। दूसरा नाम है यूएसए के Douglas blue diamond, W Diamond को दिया गया है and third one is USA के फिलिप एच डाइबविक को दिया गया है, ठीक है। अगर हम देखें डायमंड, ये जो डायमंड है यहाँ पर डाई वर्ड आ रहा है, डायमंड, डायमंड मतलब डाई वर्ड आ रहा है, ठीक है। ये क्या है आपका डाइबविक, डाइबविक में भी क्या आ रहा है? डाई वर्ड आ रहा है। मतलब दो तो ऐसे नाम हो गए जिसमें डाई वर्ड आ रहा है, डाई मतलब मरना, है ना। अब ये दो जो, जो भी लोग हैं वो मर क्यों रहे हैं? क्योंकि इन्होंने एक केक खाया है। बर्नेक, बर्नेक में हम केक बोल सकते हैं, बर्नांके, बर्नांके में हम केक वर्ड ले सकते हैं, है ना। ये जो बर्नांके है, बर्नांके हम इसको शॉर्ट में बोल सकते हैं केक। तो ये जो लोग डाई मतलब जो लोग मर रहे हैं, जिनकी डेथ हो रही है, डाई किस वजह से हो रहा है? केक, केक खाने की वजह से। तो ये कौन सा केक है, है ना, मतलब कोई भी केक है जिसको खाने से यहाँ पर लोगों की क्या हो जा रही है, डेथ हो जा रही है, दे they will die, है ना। अगर इस केक को कोई खाएगा देन दे विल डाई। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट ने कहा कि ये जो केक है इसको हम क्या कर देंगे, इसको हम बैन कर देंगे। बिन से हम इसको क्या कर देते हैं, बैन, है ना। तो गवर्नमेंट ने कहा ये जो केक है जिसको खाने से सब की मृत्यु हो जा रही है, है ना, उसको हम क्या कर देंगे, उसको हम बैन कर देंगे। सो बेन एस बर्नांके, है ना, बेन एस बर्नांके इनको दिया गया है। बाकी दो में आपका डाई आ ही रहा है ना, एक में डायमंड है, एक में डाइबुइग है। सो डॉगलस डब्ल्यू डायमंड और तीसरा है फिलिप एच डाइबुइग। इन तीन लोगों को क्या किया गया है, इकोनॉमिक साइंस के फील्ड में इनको आ, Nobel Prize दिया गया है, ठीक है। आई थिंक याद हो गया होगा। चलिए, सो क्यों दिया गया है, for research on banks and financial crisis, जो बैंक और फाइनेंशियल क्राइसिस है उस पर इनके रिसर्च के लिए इनको Nobel Prize दिया गया है इकोनॉमिक साइंसेस के लिए। क्लियर हो गया? ओके। पहली बार 1969 में दिया गया। 10 मिलियन का रिवार्ड पॉइंट था, किसके द्वारा प्रेजेंट किया जाता है, by Royal Swedish Academy of Sciences, ठीक है, Royal Swedish Academy of Sciences के द्वारा इसको प्रेजेंट किया जाता है। क्लियर हो गया? ठीक है। First prize in economic sciences was awarded to Ragnar Frisch and Jan Tinbergen in 1969. So 1969 में रैगनार फ्रिस्क और जॉन टिनबर्गेन को इकोनॉमिक साइंस के फील्ड में पहली बार Nobel Prize से क्या किया गया था, सम्मानित किया गया था, किया गया था। इंडियन विनर्स की अगर हम बात करें तो अमर्त्य सेन को मिला था 1998 में और अभिजीत बनर्जी को मिला था 2019 में। सो अमर्त्य सेन 1998, अभिजीत बनर्जी 2019, ये वो इंडियन है जिनको इकोनॉमिक्स में Nobel Prize से क्या किया गया है, सम्मानित किया गया है, ठीक है। सो ये था हमारा आज का कंप्लीट सेशन Nobel Prize से रिलेटेड कि इस बार किसको दिया गया है, ये क्या होता है, किसके द्वारा प्रेजेंट किया जाता है, कौन कौन सी कैटेगरी है, पहली बार किसको दिया गया था, पहले इंडियन कौन है जिनको दिया गया था, और, और क्या पढ़ा हमने, हाँ किसको दो बार मिला है, ये सारी चीजें, मतलब Nobel Prize से रिलेटेड ए टू जेड जितनी इन्फॉर्मेशन थी वो सभी हम लोगों ने आज के क्लास में क्या की है, डिस्कस कर ली है, और हमने ट्रिक के साथ उन सभी नाम को याद करने के लिए भी यहाँ पर ट्राई किया है। So I really hope so कि सेशन आपको पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ठीक है। सो मिलते हैं आपसे फिर से कल सुबह साढ़े छह बजे हमारे मॉर्निंग current affairs की क्लास में। Till then bye bye guys, take care, thank you so much, good night.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.